Hey everyone, how are you all? Welcome to our channel Sunil Kumar creative hairstylist. और आज आप लोगों को बताने जा रहे हैं एस layer front variation जो कि काफ़ी ट्रेंडिंग में है और आप लोग हमें कमेंट्स करते हैं कि सर इसका ट्यूटोरियल आप ज़रूर अपलोड करें ताकि हमें समझ में आए इसको बनाना कैसे है। सो, आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं बहुत ही इनडेप्थली कि कैसे आपने इसको तैयार करना है। बस वीडियो को आपने गौर से देखना है, वीडियो में बने रहना स्टार्टिंग से लेके एंड तक, और हैंड को आपने थोड़ा गौर से देखना है कैसे हम मूवमेंट ले रहे हैं और क्या-क्या पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं ताकि आप उस चीज़ को रिपीट करके इस फ्रंट वेरिएशन को बना सकते हैं ईजिली। सो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कैसे इसने होना है। उससे पहले आपको क्या-क्या प्रोडक्ट चाहिए उसके लिए मैं आपको डिटेल दे रहा हूं। देखो, कोई भी टेलकॉम आप यूज़ कर रहे हो, आपको स्टाइलिंग पर्पज से कुछ इस तरीके का टेलकॉम यूज़ करना है। बारीक होना चाहिए, ज़्यादा गैप नहीं करना आ, होना चाहिए इसमें, ब्रशल्स इसके बारीक होने चाहिए। दूसरा जो स्प्रे है हम यूज़ करेंगे, कोई भी स्ट्रॉन्ग फिक्सेशन का स्प्रे आपने यूज़ करना है। अभी हम यूज़ कर सकते हैं इसके लिए क्यून फिक्सेशन का स्प्रे, स्ट्रॉन्ग होल्डिंग पावर है इसका सिक्स टू सेवन नंबर का। और पी स्प्रे भी आप यूज़ कर सकते हैं इस फ्रंट वेरिएशन के लिए। आपको क्विक एंड फिक, फास्ट फिक्सेशन चाहिए एक्चुअली। अगर आपके पास ये स्प्रे नहीं है तो you can use this one, Taft पाँच नंबर का भी आप यूज़ कर सकते हैं। दिस इज़ आल्सो यूजफुल, थोड़ा स्लो है बट इनके कंपेयर में स्लो है बट वैसे ठीक है। एंड एक शाइन स्प्रे आपको चाहिए, पहले लगाना है, देन उसके बाद में हम दूसरा हेयर स्प्रे हम जो है वो अप्लाई करेंगे। ओके, सो ये है हमारी आज की मॉडल जिसमें हम आप लोगों को आज बताने जा रहे हैं सेक्शनिंग कैसे रहने वाली है। सो, केवल इस बॉक्स काइंड ऑफ सेक्शन में या यू काइंड ऑफ सेक्शन में, या इसको आप वी काइंड ऑफ सेक्शन भी बोल सकते हैं। It's basically U kind of section जो कि हमने साइड पार्टीशन को यहाँ माना है और इसको कर्व में लेते हुए यहाँ तक आए हैं। इतना ही सेक्शन आपको चाहिए इस फ्रंट वेरिएशन के लिए। बाकी डिपेंड करता है आप कितनी लेयर्स की बना रहे हैं। इसमें हमारी मिनिमम तीन लेयर आराम से बन जाएंगी। अगर आप ज़्यादा लेयर शो कर रहे हैं तो आपका सेक्शन पीछे तक आ जाएगा, तब आप इसको और भी ज़्यादा पीछे तक ले सकते हैं। यहाँ पे आपका पफ बन जाएगा, यहाँ से भी लाइंस वर्क आप दे सकते हैं। इस पूरे पार्ट पे आप लाइंस वर्क दिखा के फ्रंट पे आप एस लेयर दे सकते हैं, पफ भी बना सकते हो, क्लीन लुक भी आप दे सकते हैं। अभी फिलहाल हमने क्लीनर लुक में ही रखा है, फ्लैट रखा है, पीछे हमने पोनीटेल बांधी है। सो स्टार्टअप यहाँ से करना है। सेक्शन एक बार अगेन देख लीजिए, it's U kind of section from side partition से आपने इस टाइप का सेक्शन लेना है। फिंगर काउंट कर रहा हूँ यहाँ से, it's four finger around. Mannequin पे, क्लाइंट पे आप फिफ्थ या सिक्स फिंगर भी आप आ, ले सकते हैं इस तरह का यू काइंड ऑफ सेक्शन। अब यहाँ से आपने इसको डायगोनली चलना है।
अब यहाँ से आपने इसको डायगोनली चलना है। सी, तो यहाँ से इस कॉर्नर पॉइंट से आप बिल्कुल ऐसे डायगोनल आएंगे, दूसरा ऐसे जाएगा, तो वन टू थ्री आपकी लेयर यहाँ पे बन जाएंगे। सो बिल्कुल कॉर्नर पॉइंट से आपको डायगोनल चलना है। So we are coming diagonal इस तरीके से तिरछा सेक्शन, और कुछ नहीं, जैसे देखो ये सेक्शन पकड़ा है आपने, साइड में बिल्कुल कॉम करें ऐसे। तो पहले थोड़ा सा हम शाइन स्प्रे करेंगे, ठीक है, शाइन स्प्रे शाइनिंग के लिए, और थोड़ा सा फ्रिज भी कंट्रोल करेगा ये। तो रियल हेयर पे भी आपने ऐसे करना है। इसको बारंबार कॉम करें, इनको ऊपर की तरफ और ऊपर से साइड की तरफ। देखो ये क्लीन किए हमने, तो ये कॉर्नर का बाल है जिसके हम, जिसको हम उधर स्प्रेड करने वाले हैं। देखो हथेली हमने यूं रखी है, आप नॉर्मल साइड वे में भी कॉम कर सकते हो ऐसे। तो देखो हमने ये नॉर्मल रखा है, हम क्या कर रहे हैं, इस पार्ट को लिफ्ट अप कर रहे हैं और उसको स्प्रेड करते हुए पीछे ले जा रहे हैं। तो कैसे करना है आपने, अगेन सी कॉम, पहले अच्छे से कॉम करें, नीट एंड क्लीन। नाउ इसको बिल्कुल यहीं पकड़ना है आपने, थोड़ा पास से दिखा रहा हूं आपको। देखो यहां पे गौर करो कैसे पकड़ा है, ये पीछे वाला पार्ट ये थंब से दबा दिया है हमने, और आगे वाले पार्ट को आपने खुला रखना है। फिर यहां से इसको उधर की तरफ स्प्रेड करना है हल्का सा। अब मैंने कॉर्नर की लेयर को लिफ्ट किया है बिल्कुल, ताकि वो हल्की हो, लाइट वेट हो, ट्रांसपेरेंट काइंड ऑफ, हल्का सा थिन लेयर खींचनी है। यहां से नहीं खींचा, केवल कोने से, और उधर की कर्वनेस को बढ़ाया है और अगेन यहां पे पकड़ लिया है। स्प्रे करेंगे तो क्यून का स्प्रे हम यूज कर रहे हैं, क्विक फिक्सेशन स्प्रे है ये। सो यहाँ पे आपने वन टू वन टू दो बार आपने स्प्रे करना है। जस्ट क्लीन इट, इसको आप क्लीन करेंगे, क्लीन करेंगे, ब्लो कर सकते हैं साथ साथ आप। अभी हमने एक बार किया है, again second time one two one two, और कर रहे हैं one two one two, that's it. Three time हमने स्प्रे किया। इसको ब्लो करना है, कर्वनेस एंड शेप देनी है। छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को यहीं पे मर्ज करें अगर है तो, तो ऐसे आप इनको कनेक्ट कर लेंगे, बहुत ध्यान से आपने करना है। नाउ ये पार्ट फिक्स हो चुका है, वॉल्यूम हम दे चुके हैं। नाउ यहां से देखो ये पार्ट ऐसे उठाना नहीं, आप लोग क्या गलती करते हो, इसको ऐसे कर दिया, ये उठ जाते हैं और फिर सारी फ्रंट की लुक खराब हो जाती है। इसको दबाना है। सो ये कॉर्नर का पॉइंट, जो पीछे वाला पॉइंट है, इसको हमने कॉम कर दिया है और इसको प्रेस करते हुए अंगूठे से ऐसे दबा दो और पीछे आ जाओ। देखो ये कर्वनेस बन गई है। अब यहाँ पे खींच दिया, आप चाहे आप यहाँ पे यू पिन लगा सकते हो ऐसे, इसको प्रेस डाउन रखने के लिए कि ये उठे ना। अब मेरे हाथ को देखो आप ऐसे है ऊपर की तरफ, या आप टू फिंगर से भी ऐसे होल्ड कर सकते हैं। पीछे आए, सभी हेयर को आपने कॉम किया, डायरेक्शन बनाई, ये ऊपर है, देन ये टर्न हो रहा है। अब इसको हम आईब्रोज की आर्च पॉइंट तक स्प्रेड करेंगे यहाँ तक। सो इसको आगे की तरफ धकेलते हुए पीछे वाले बालों को यहाँ से ऐसे फ्रंट की तरफ आप धीरे धीरे करके आपने पुल डाउन करना है नीचे की तरफ। सी यहाँ हैवी रहेगा सेक्शन और यहाँ पे बिल्कुल फाइन हो जाएगा। ट्रांसपेरेंट भी आप इसको दे सकते हैं, थोड़ा फ्लॉलेस लगेगा। स्प्रेड करें, एकदम से करने की ज़रूरत नहीं है, आपने फाइनली इसको स्प्रेड करना है। टेलकॉम से थोड़ा इसको इवनली आपने डिस्ट्रीब्यूट करना है और दैट्स इट। इसको आप इसी वे में फिक्स कर लेंगे। तो स्प्रे अगेन डाउन पॉइंट से वन टू और ऊपर से भी डन टू, दैट्स इट। छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करें। इसको आपने इसी स्लोप में देना है, डाउनवर्ड साइड एरिया को कवर अप करते हुए। जितना फॉल आपको चाहिए उतना आप ये पहली लेयर पे दे सकते हो। सो मैक्सिमम फॉल जो पहली लेयर है, स्प्रेडिंग यहां से और यहां किया हमने, और रिमेनिंग पार्ट को भी पीछे खींच के ले जाना है। सो ये फ्रंट वेरिएशन आपने ऐसे तैयार करना है। रिमेनिंग हेयर को सीधे यहाँ लेके आएंगे, हल्के हाथ से कॉम करना है जेंटली, और पोनीटेल के ऊपर या यहाँ पे जो भी बेस रहेगा उसके ऊपर लेके आएंगे और यहाँ पे आपने स्प्रे कर देना है। दैट्स इट. अब हल्के हाथ से जेंटल वे से क्लीन करें, छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करें। अभी हमने इसको फिक्स नहीं किया है, we are applying just U pin यहाँ पे होल्डिंग के लिए। जब हमारी सेकेंड लेयर और थर्ड लेयर भी आएगी तो तीनों को हम एक साथ लॉक कर लेंगे। सो ये आपका पहला लेयर था जो आपने प्ले किया। फॉल आप देखो मैनिक्यून पे हम इस साइड लॉक्स को कवर करते हैं, क्लाइंट पे आप इतना भी दे सकते हो। और फॉल चाहिए तो इसको नीचे खींच दो। यहाँ पे आप यू पिन्स लगा सकते हैं जस्ट इसको फॉल को मेंटेन करने के लिए कि मुझे मैक्सिमम फॉल चाहिए, ऊपर ना उठे, ऐसे इसको दबाने के लिए। दैट्स इट, ये फिक्स हो गया ऊपर का पार्ट, यू पिन को हटा दो। तो ये अप देन फॉल डाउन और ये पूरा ऊपर आ गया है। तो पोनीटेल हमने यहाँ बनाई है, प्रॉपर एस लेयर। हम यहाँ से भी इसको टर्न करते हैं, वो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा अभी के लिए, इतना बहुत है, पहले आप इसे समझें, फिर नेक्स्ट हम किसी और दिन आपको वो भी बताएंगे। दूसरा सेक्शन सेम, इसको रूट से कॉम करना है। यहाँ पे ऐसा ना हो कि आपका स्प्रे लग गया हो, क्योंकि अभी आपने ये बनाया तो उसको कॉम करना है अच्छे से। अगेन अगेन शाइन स्प्रे का यूज करें शाइनिंग के लिए एंड फ्रिज कंट्रोल के लिए। तो हमने शाइन स्प्रे किया, सेम वे सेम तरीका रहेगा। फिर पास से दिखा रहा हूं अगेन एक बार और गौर से देखें कैसे करना है। अगेन डायगोनल सेक्शन लेंगे हम, देखो यहां से फिर मैंने और इस तरफ तिरछा आना है, क्या आना है, तिरछा डायगोनल। तो डायगोनल सेक्शन लिया हमने। अब इसको देखो मैं साइड पे आ गया हूं, कॉम करना है इस तरफ, कॉम करना है साइड वे की तरफ। अब यहां पे चाहे दो फिंगर से पकड़ लो यूं, चाहे आप ऐसे अंगूठे के साथ पकड़ लो जैसे हमने पहले पकड़ा था। अब ये देखो ये पहली लेयर उठ रही है और ये दूसरी है। इसको बस इसको आगे आगे से आपने जैसे लाइन उठाते हैं इसको ऊपर की तरफ स्प्रेड करना है।
और इस लेयर से थोड़ा ऊंचा या हाइट में आपने दिखाना है। बस ये कर्वनेस आ गई, मिरर में चेक करो इज इट लुकिंग नाइस, और उसको तुरंत स्प्रे मार के वहीं पे फिक्स कर लेना है। टेलकॉम का यूज कर रहे हैं इसको शेप तैयार करने के लिए, थंब का भी यूज कर सकते हैं। ऐसे पकड़ें, ब्लो करें, थोड़ा सा फूक आपको मारना पड़ेगा, ब्लो आपको करना पड़ेगा ताकि आपका स्प्रे जल्दी सूखे और आप इसको जल्दी से फिक्स कर पाएं। सो अगेन एक बार और स्प्रे किया इसको फिक्स करने के लिए, ब्लो ब्लो। देखो ब्लो ड्राई आपने पहले ही इधर कर लेना है ताकि आपको इसकी डायरेक्शन ऐसे प्ले करने में प्रॉब्लम ना आए। अगर ये होल्ड नहीं हो रहा तो ऐसे यू पिंस का भी आप यूज कर सकते हैं, थोड़ा सा टर्न डाउन करके ऐसे, तो ये सपोर्ट में रहेगा। Again same way same technique. देखो ये पीछे का सेक्शन उठ गया है, मैं आपको बैक पॉइंट से दिखा रहा हूँ, यहाँ से देखो तो ये गैपिंग, ये होलिंग नहीं बनानी है आपने यहाँ से। सो देखो अभी कैसे मूवमेंट ले रहे हैं हम, यहाँ पे हमने पकड़ा इसको दो फिंगर से, अब कॉम इधर से नहीं पीछे की तरफ आ गए हैं, देखो बैकवर्ड, और ये पिछले वाला हिस्सा ये देखो ये मैंने टेलकॉम से दबा दिया है, बिल्कुल मैं पीछे आ गया हूँ, खींच दिया है सेक्शन को। अगेन मैंने यू पिन लगाई यहाँ पे कि ये पोर्शन उठे ना, और रिमेनिंग सेक्शन को देखो लिफ्ट अप कर दिया है, ये देख रहे हो कर्वनेस बना दी है मैंने। अब इसको मुझे थोड़ा सा कर्वनेस को मेंटेन रखते हुए और नीचे की तरफ धकेलना है, तो बस यहाँ से आप स्प्रेड करें। ये पीछे वाले बालों को हम नीचे खींच रहे हैं। अब ये बहुत फाइन सेक्शन है तो थोड़ा हम टेलकॉम का यूज़ कर रहे हैं ताकि ये फाइन निकले और अच्छे से हम इसको डिस्ट्रीब्यूट या स्प्रेडिंग कर पाएँ। हल्का हल्का इवनली हम इसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। देखो कितना डिस्टेंस रखना है, इतना ही डिस्टेंस हम बैक पॉइंट तक मेंटेन करेंगे। सो मैंने फ्रंट पे देखा या इतना डिस्टेंस बहुत है तो उसको आप स्प्रे कर लें, दैट्स इट. थोड़ा सा उसको लिफ्ट अप कर लें, ड्रॉ करें। यहाँ पे भी थोड़ा इसको नीचे खींचना है तो हम पीछे चले आए और वही डिस्टेंस यहाँ पे भी मेंटेन किया और बैकवर्ड की तरफ आ गए। स्प्रे कर देना है आपने, दैट्स इट. और इसको पीछे लेके आप सीधे उसी सेक्शन के साथ में चले आए हैं। अगेन हमने इसको यू पिन से होल्ड कर दिया है। So this is basically our second layer जो हमने तैयार करी और डिस्टेंस हमने एक लेयर और दूसरी लेयर के बीच में इतना रखा हुआ है। थर्ड लेयर हम लेंगे, अगेन सेम डिस्टेंस आप ज़्यादा भी मेंटेन कर सकते हो, डिपेंड्स करता है आपके ऊपर कि आप उसको फॉल में भी दे रहे हैं तो डिस्टेंस या आप कितना मेंटेन कर रहे हैं। एक फिंगर का डिस्टेंस हमने रखा हुआ है गैपिंग का, आप दो भी रख सकते हैं, तीन भी रख सकते हैं, डिपेंड करता है आपको कैसा पसंद आ रहा है या क्लाइंट का टेस्ट कैसा है या पिक्चर में वो कैसा आ, बना रखा है, कितने डिस्टेंस में एवरेजन। Okay, so this is our third section, same रहेगा। अगेन साइड पॉइंट पे थोड़ा सा डायगोनल कर रहा हूँ मैनिक्यून को, आपको थोड़ा साइड से अच्छा दिखेगा। सी यहाँ से अगेन मैं इसको साइड में कॉम कर रहा हूँ। अब देखो थर्ड लेयर में भी अगेन हमने ये पहला वाला हिस्सा ये देख रहे हो, इसको आपने यूं उठा लेना है बेसिकली आगे आगे, बट ये गैप नहीं देना आपने। ये गैप आ रहा है तो समझ लो आपकी स्प्रेडिंग ठीक नहीं है। ये स्प्रेड कनेक्ट होना चाहिए, ऐसा जुड़ा हुआ होना चाहिए। और ऊपर ये फाइन रखना है आपने। फाइन रखेंगे तो स्प्रे इसको होल्ड कर पाएगा जल्दी, एक बारी में ही ये फिक्स कर लेगा इसको। तो अच्छे से इसको अगेन फिर हम अगेन शाइन स्प्रे करेंगे, पहले थोड़ा सा कॉम करेंगे साइड वे में ही इसको, और again same way same technique. ये यू पिन हटा लें, इसकी ज़रूरत नहीं है हमें अभी। और सेम टेक्निक, इसको बिल्कुल फ्लैटर रखा हमने, फ्रंट पॉइंट को उठाना है, रूट से कॉम किया, रूट से कॉम किया। नाउ इस पॉइंट को स्प्रेड करना है सेम। देखो ये ट्रांसपेरेंट हो गया हल्का, और हाइट में ये सबसे नीचे है, ये थोड़ा सा और ऊपर है, और ये सबसे ऊपर ऑटोमेटिकली आ जाएगा if you are working with the diagonal section. Yes, it's looking nice. Now just apply the hold spray again, quick fixation spray, light weight, हल्का कॉर्नर से आपने खींचना है, स्प्रे करना है, वन टू ब्लो करें, पहले इसी को फिक्स करना है, दैट्स इट। सो ये क्विक फिक्सेशन है, एक बारी में ही फिक्स हो जाता है इससे। अगेन फिर भी हम दो बार कर रहे हैं, वन टू वन टू। स्प्रे हमेशा दूर से करें, सुखाना है इसको, ब्लो करना है। Now same way same technique we are repeating here, वही तरीका यहाँ पे भी हम रिपीट करेंगे। छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करें, यहाँ पे भी कॉम किया, पीछे की तरफ आए, टर्न किया, यहाँ पे दबाया इसको, पीछे कर्वनेस मेंटेन करी। नाउ यहीं से आप इसको फिर स्प्रेड करेंगे डाउनवर्ड की तरफ। अगेन पीछे के बाल, पीछे वाले बालों को थोड़ा नीचे की तरफ धकेलें, इवनली इसको हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, बराबर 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 बराबर। इसको भी सेम हेयर है, पीछे भी आपका सेम बेस है, बस आपने इवनली डिस्ट्रीब्यूट करना है। इस लेयर को अपने आपने ऊपर दिखाना है। फ्रंट से चेक करो क्या अच्छा लग रहा है, इज इट लुकिंग नाइस लग रहा है तो तुरंत दूर से आपने स्प्रे मार के इसको फिक्स कर लेना है। बॉर्डर लाइन को क्लीन करें, छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को सेम वे सेम डायरेक्शन में ले जाएं। That's is, so this is our third layer जो हमने तैयार करी। यहीं पकड़ा इसको, हल्के से लाइट हैंड से आपने पीछे की तरफ ले जाना है। दैट्स इट, इनको कॉम करें, कॉम करें। So this is the way basically making S layered front variation. बहुत सारे आप लोग इसको सी टाइप फ्रंट वेरिएशन भी बोलते हैं। सो, जो भी आप इसको कहना चाहें। सो, ऐसे आपने इसको तैयार करना है। सो, ये हमने तीन लेयर बनाई है। So one two and three, and ये गोलाई का आप ध्यान रखेंगे विद द पफ। सो ऐसे आप इसको तैयार करेंगे। अब हम तीनों लेयर को एक साथ लेके लॉक करने जा रहे हैं। यू पिन हटा देनी है, इसी यू पिन से भी आप कॉम कर सकते हैं, नहीं तो फोक कॉम आता है या टेक्सचराइजिंग कॉम भी हम इसको बोलते हैं। एक साथ इसको लेके कॉम करना है।
ये बहुत जेंटल वे से हल्के हाथ से इनको कॉम करेगा और स्लो प्रोसेस में कॉम करेगा और इसको आपने स्प्रे करना है। छोटे छोटे बालों को आप होल्ड स्प्रे के साथ में, तो मैंने काफ़ी स्प्रे किया है। नाउ अगेन इसी फोक कॉम की मदद से हम इसको कॉम कर रहे हैं। छोटे छोटे बालों को लॉन्ग हेयर के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। दैट्स इट. तो यहाँ तक कॉर्नर पॉइंट पे आए, ब्लो भी कर सकते हैं आप, स्प्रे जल्दी सूखेगा और ग्रिप जल्दी मिलेगी आपको। सेम इसको यहाँ ले आए हैं हम, टर्न करें इसको और ये पोनीटेल के नीचे हम यहाँ आ गए हैं and will apply the bobby pin below the ponytail. यहाँ पे आपने जस्ट बॉब पिन को लगा लेना है। दैट्स इट. अगर आप कोई बन वगैरह बना रहे हैं तो इसे इसको कवर अप कर लेंगे, छुपा देंगे। सो, ऐसे आपने फ्रंट वेरिएशन को, एस फ्रंट वेरिएशन को तैयार करना है। तो this is the technique, this is the way. Yes, it's looking nice. ये यू पिन को भी हटा देना है हमने। बस छोटे छोटे फ्लाई फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करें। So this is the technique guys for making S layered front variation. और ये फ्रंट वेरिएशन काफ़ी डिमांडिंग में है, आप लोगों को मालूम है और आप लोगों को भी बहुत पसंद है। सो होप सो आप लोगों को समझ में आया होगा कैसे आपने इस फ्रंट वेरिएशन को तैयार करना है। हमने काफ़ी डिटेल में आप लोगों को बताया है। वीडियो को बार बार अगेन एंड अगेन देखें ताकि आपको समझ में आए। मैंने हैंड मूवमेंट का काफ़ी ध्यान रखा है ताकि आप लोगों को चीज़ें समझ में आए। तो प्लीज़ नोटिस करें कैसे हम हैंड मूवमेंट को कर रहे हैं, छोटी-छोटी बातों को गौर से सुने और साथ-साथ में आप प्रैक्टिस करें तो वो आपको जल्दी आएगा। तो वीडियो को चला लें और साथ में देख के प्रैक्टिस करें। ज़रूर हमें इंस्टाग्राम पे टैग करें। ये hairstyle बनाने के बाद में sunil kumar hairstylist के नाम से आप हमें टैग कर सकते हैं इंस्टा पे। सो ओके दोस्तों, ये था हमारा आज का tutorial S layered front variation. Hope so आप लोगों को फ्रंट वेरिएशन समझ में आया होगा कि कैसे आपने इसको तैयार करना है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ में और उन सभी लोगों के साथ में जिनको भी हेयर स्टाइलिंग सीखनी है या जिसको भी ये फ्रंट वेरिएशन सीखना चाहिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें। सो ओके दोस्तों, आज के लिए इतना ही। नए आए हैं चैनल पे तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और आइकन बेल को ज़रूर प्रेस कर दें, इससे कि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। सो ओके दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में कुछ नई स्टाइलिंग के साथ। तब तक अपना ध्यान रखें और आप सभी लोगों का प्यार एंड सपोर्ट ऐसे बनाए रखें। Till then, see you soon, bye bye.